हमने खुद भी पैसा लगाया और हम लोग को ये बताया गया कि ये इतनी बड़ी चीज़ आ रही है कि लोग इसके लिए तरसेंगे, लोगों को नंबर लगाना पड़ेगा, क्यू में खड़ा होना पड़ेगा, चार चार साल बाद नंबर आएगा। इतना ज़्यादा इसको हाइपर बना दिया गया कि हम लोग को लगा कहीं मिस ना हो जाए हमसे ये अपॉर्चुनिटी।
कितने रुपए आपके ठगे?
मेरे साढ़े अठारह लाख रुपए हैं।
आपके साढ़े अट्ठारह लाख। तो आपने साढ़े अट्ठारह लाख रुपए दे दिए, सोचा नहीं आपने कि ये क्या?
अठारह लाख।
मैंने भी अपने पैसे लगाए, डेढ़ लाख रुपए मैंने भी लगाए और मुझे पता नहीं था कि इस तरह की स्थिति होगी। जब वो मशीन देखी तो वो टैंकर का डिब्बा था और उसमें नकली टाइप की कुर्सियाँ लगी हुई थी। हम लोगों ने क्वेश्चन उठाए लेकिन हमें उस समय सही जवाब नहीं मिला। हम।
कानपुर से एक अनोखा मामला निकलकर सामने आया है, जहां पर एक दंपति ने बुजुर्गों को जवान बनाने के नाम पर करोड़ों रुपए की ठगी की। यह दावा किया कि उनके पास एक ऐसी मशीन है जो उन्होंने इजराइल से मंगाई है, जिससे 60 साल की उम्र का दिखने वाला आदमी भी 25 साल का दिखने लगेगा। इस वक्त हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं वो लोग जो इस ठगी का शिकार हुए, जिन्होंने लाखों रुपए उन दंपति को दिए। साथ में मौजूद हैं वो लोग जिनकी शिकायत के बाद मुकदमा दर्ज हुआ। बात करेंगे, क्या नाम है आपका?
अभिषेक मिश्रा।
ये बताइए अभिषेक जी, कैसे आप इस पूरी ठगी का शिकार हुए और क्या आप लोग को दावे किए गए, कौन सी मशीन बुला रहे थे जिसके बाद करोड़ों रुपए जो है वो लेके भाग गए?
इन्होंने बोला कि हम लोग एक ऐसी टेक्नोलॉजी की मशीन ला रहे हैं जो इसराइल ने ईजाद की है और ये अपने इंडिया में आ रही है और इसकी कीमत करीब पच्चीस करोड़ रुपए है। इसको अगर लग हम लोग ले आते हैं तो यहाँ पर जो भी इसको यूज़ करेगा, साठ दिन का सेशन था, उसको लेने के बाद आदमी कम से कम बीस से तीस साल की उम्र कम उसकी हो जाएगी। तो ये चीज़ बड़ी लुभावनी लगी। हर व्यक्ति चाहता है कि हम जवान रहें, बूढ़े ना हों, बीमार ना पड़ें। हालांकि सब जानता है कि बूढ़ा तो इंसान होगा ही, लेकिन हमने सोचा हो सकता है कोई ऐसी टेक्नोलॉजी आ गई हो जो अब आदमी जवान रह सकता है। तो इसमें हम लोग काफ़ी आकर्षित हुए, हमने खुद भी पैसा लगाया और हम लोग को ये बताया गया कि ये इतनी बड़ी चीज़ आ रही है कि लोग इसके लिए तरसेंगे, लोगों को नंबर लगाना पड़ेगा, क्यू में खड़ा होना पड़ेगा, चार चार साल बाद नंबर आएगा। इतना ज़्यादा इसको हाइपर बना दिया गया कि हम लोग को लगा कहीं मिस ना हो जाए हमसे ये अपॉर्चुनिटी। तो हम लोगों ने जल्दी जल्दी अपने पैसे भी जमा कर दिए और जो हमारे रिश्तेदार मिलने वाले थे उनको भी चीज़ बताई कि बहुत अच्छी चीज़ आ रही है, आप भी अगर चाहो अपना स्वास्थ्य अच्छा रखना तो आप भी कर सकते हो। उन्होंने भी बहुत अच्छा पैसा इन्वेस्ट कर दिया। इन्वेस्ट मतलब थेरेपी के लिए एडवांस दे दिया कि जब मशीन आएगी तो मैं इस थेरेपी को लूँगा।
क्या बताते हैं कि कित, एक थेरेपी के कितने रुपए तक चार्ज कर रहे थे और क्या बताया था आप लोग?
एक छोटा सा डेमो पैकेज था उनका जो छः हज़ार रुपये का था, जिसमें बोलते थे दस ऑक्सीजन बार देंगे, एक दिन आपको एच के अंदर भेजेंगे, आप उसका अनुभव करेंगे, और एक उन्होंने कहा कि हाइड्रा थेरेपी भी हम आपको देंगे, अगर आप संतुष्ट हो तो फिर आप बड़ा पैकेज ले सकते हैं।
कितना पहला
बड़ा पैकेज था नब्बे हज़ार रुपये। बोले अभी ये सस्ती है, बाहर विदेशों में ये पाँच लाख की थेरेपी है और इंडिया में भी बहुत जल्दी दो से ढाई लाख की हो जाएगी। तो हम लोग लगा जो छः हज़ार की चीज़ है ढाई लाख में हो जाएगी, तो ऐसा करते हैं कि अभी से इसको बुक करा लेते हैं। तो जो छः हज़ार इन्वेस्ट कर सकते थे, मतलब दे सकते थे, उनसे छः हज़ार लिए, जो नब्बे हज़ार दे सकते उनसे नब्बे हज़ार। इस तरह से हमारे लोगों का, जो हमारे खास लोग थे, करीब छः लाख रुपये सात लाख रुपया हमने इनको दे दिया। अब ना हमें थेरेपी मिली ना हमारा पैसा हमको वापस मिला।
कितने लोगों को तकरीबन ठगा होगा और कितने लोगों ने पैसे अपने?
अब जो मुझे अप्रॉक्स जानकारी है वो लगभग हज़ार बारह सौ लोग हैं, इससे ज़्यादा भी हो, इससे भी ज़्यादा हो सकते हैं, लेकिन हम जो हमें जानकारी उतनी है, क्योंकि हमारे बाद भी काफ़ी लोग आते रहे हैं जाते रहे हैं, तो उसका पूरा डेटा एकदम तो नहीं मेरे पास, लेकिन काफ़ी हद तक डेटा यही है कि अब बारह सौ लोग हैं, कोई कोई बीस बीस लाख रुपये, कोई बारह बारह लाख, कोई पाँच लाख रुपये ठगा, सोचे कितना रुपया हो गया, तो पैंतीस करोड़ के आसपास की इन्होंने ठगी करके।
हजार बारह सौ लोग कम, पैंतीस करोड़ के आसपास की। आपका क्या नाम है?
जी, रेनू सिंह चंदेल।
आप ही की कंप्लेंट पे मुकदमा दर्ज हुआ है। कितने रुपए आपके ठगे इन लोगों ने?
मेरे साढ़े अठारह लाख रुपए हैं।
आपके साढ़े अट्ठारह लाख। तो आपने साढ़े अट्ठारह लाख रुपए दे दिए, सोचा नहीं आपने कि ये क्या?
अठारह लाख। नहीं, सोचा सोचा। एक्चुअली क्या है ना, जैसे कि अभी अभिषेक ने बताया कि थेरेपी को इतना मतलब क्रिए, हाइप क्रिएट करके बताया गया और हर बंदा स्वास्थ्य के लिए तो एटलीस्ट अपने पैसे खर्च ही कर सकता है। पैसे की आजकल किसी के पास कमी नहीं है, लेकिन अगर जब स्वास्थ्य की बात आती है तो बंदा लेता ही लेता है। वहाँ छः हज़ार रुपये की चीज़ कल नब्बे हज़ार रुपये की हो जाएगी, नब्बे हज़ार वाली चीज़ ढाई लाख की हो जाएगी। तो जो नब्बे हज़ार दे सकता था, मैंने उनको भी बोला कि भाई अपने स्वास्थ्य के लिए आप थेरेपी ले लो। मेरे घर में तो कई बुजुर्ग, जैसे मम्मी है, चाची वगैरह है, ताई वगैरह, मामी है, मामा जी है, मैंने कईयों की थेरेपी बुक कराई और आज तक ना तो थेरेपी मैं खुद जाके ले पाई हूँ और ना किसी को दिलवा पाई हूँ। जब पैसा मांगने की बारी आती है, इन्होंने पीछे में इन्वेस्टमेंट बिजनेस को ग्रो करने के लिए भी पैसा मांगा कि हम उसको बिजनेस को ग्रो करेंगे तो हम आप लोगों को उसमें जो शेयर होगा वो देंगे। ना तो वो शेयर का पैसा दिया, ना हम लोगों का इन्वेस्टमेंट का पैसा, ना थेरेपी।
तो क्या बताया उन्होंने कि कैसे ये मशीन जो है, क्या आप इस मशीन के अंदर जाना पड़ेगा या बाहर, कैसे जो लोग हैं कि वो जवान दिखने लगेंगे?
हाँ, उसमें जो हाइपरबेरिक ऑक्सीजन थेरेपी का एक चैम्बर है बाकायदा, जो असली अगर चैम्बर है जो हम लोगों को दिखाया गया,
क्या दिखाया था? मैं चाहता हूँ कि एक बार आप एक बार खोल के दिखाएं कि क्या मशीन आपको
हमें दिखाई गई थी, देखिए ये मशीन, लेकिन जब हम लोगों को मशीन देखने को मिली तो वो बिल्कुल ही अलग थी, बिल्कुल ही अलग थी।
अलग मशीन का प्राइस क्या बताया गया
हम लोग पच्चीस करोड़ रुपए बताया गया इस मशीन का प्राइस।
और जो मशीन आप लोग को दिखाई वो उन्होंने मशीन कहाँ से क्रिएट करी या कहाँ से खरीदी?
सर उस समय तो हम लोग नहीं समझ पाए कि मशीन बाहर से नहीं आई है, बिकॉज हम और अभिषेक और दो चार लोग और भी उस समय में थे जो मतलब देख पा रहे थे कि मशीन आई है। तो हम लोग भी पहली ही बार देख रहे थे, अनुभव कर रहे थे, तो इतनी बड़ी मशीन है, इतने क्रेन से आई है और ये सब आया है, तो ठीक है, इट्स गुड इनफ। बट उसमें दौरान जब वो आई, दो अक्टूबर 2022 को आई थी आई थिंक, उस दिन, इसलिए हम लोगों को डेट याद है। उसके बाद वो मुझे लगता है छः सात महीने बंद कमरे में उसमें काम चलता रहा। तो वो अब जब चीज़ें खुली हैं तो धीरे धीरे पता चल रहा है कि मशीन कानपुर में ही बनी है।
यही मशीन बनाई इन्होंने। आप लोगों ने मशीन देखी वो?
हाँ, मशीन देखी ना, मशीन देखी हम लोगों ने की मशीन भी देखी है, उसमें जा, जाते हुए लोग भी देखे, जो जिनको हार्म हुआ है उनको भी देखा है, इसीलिए लोग डर गए कि नहीं इसमें तो कभी भी ब्लास्ट हो सकता है।
तो जो 25 करोड़ की मशीन बताई, क्या लगता है कितने की लागत से मशीन यहाँ पर?
सर मेरे हिसाब से तो डेढ़ से दो लाख रुपए की भी मशीन नहीं है वो, अगर हम देखने आए मार्केट में बात करने जाएं।
तो अब मैं आपसे जानना चाहूंगा, आपका क्या नाम है और आपसे कितने रुपए ठगे?
जी, मेरा नाम है प्रकाश यादव और मैं भी जब इस मशीन के बारे में मुझे जानकारी मिली तो मैं बड़ा प्रभावित हुआ और मुझे ऐसा लगा कि दुनिया बदलने वाली है और लोगों की ज़िंदगी सहज हो जाएगी। मैंने भी अपने पैसे लगाए, डेढ़ लाख रुपए मैंने भी लगाए और मुझे पता नहीं था कि इस तरह की स्थिति होगी। जब वो मशीन देखी तो वो टैंकर का डिब्बा था और उसमें नकली टाइप की कुर्सियाँ लगी हुई थी। हम लोगों ने क्वेश्चन उठाए, लेकिन हमें उस समय सही जवाब नहीं मिला। हम समझ भी रहे थे, हमें हमें लगा हो सकता है हम ही नहीं समझ पा रहे हों। धीरे धीरे बातें खुली और लोगों को सर्विस नहीं मिली। और किसी को भी जब इस तरह की चीज़ों की सर्विस नहीं मिलती है तो वो क्या करता है, वो इधर उधर लोगों से पूछता है, आवाज़ उठाता है और उसके बाद नतीजा आज की तारीख में आज देख लीजिए, ना वो बंदा है, ना वो कोई कंपनी में मिलने वाला है, ना ही कोई जानने वाला है और वो गायब है।
तो आप लोग को एहसास कब हुआ कि हाँ आप ठग लिए गए हैं या कोई
एहसास हमें तब हुआ जब हमें सर्विस के नाम पर सिर्फ वादे मिले, सर्विस नहीं मिली। हमें वादे कभी नहीं।
थेरेपी आप लोग को
हम तो रोज़ जाते थे कि एक दिन हमें भी सौभाग्य मिलेगा बैठने का, पर एक दिन ऐसा वाकया हुआ कि उसके अंदर से पाउडर निकले और एक ब्लास्ट सा हुआ, लोगों के नाक के अंदर पाउडर चला गया। मेरा एक दोस्त था अनुराग वर्मा, उसके पापा के मुंह से मतलब धुआं निकलने लगा और वो हाँ, मशीन के अंदर बैठ करके, तो वो बीमार हो गए।
मशीन के अंदर बैठे
तीन दिन उनका इलाज चला, पता चला वो फिर आने के लिए मना कर दिए। उनके डेढ़ लाख रुपए भी जमा हुए थे और उनके पूरे फैमिली के डेढ़ डेढ़ लाख करके तकरीबन साढ़े पाँच लाख रुपए जमा हुए थे।
सबके कई लोगों के, आप लोग के भी पैसे गए, कितने रुपए गए आप लोगों के?
मेरा करीबन एक लाख रुपए गया। और जब वो मशीन आई तो हमें थोड़ा सा उसकी जेन्युइनिटी पे शक हुआ, तो हमने उनसे बोला अगर आपने ये बाहर से मंगाई है, इसराइल से इस मशीन को मंगाया है, तो इसका कुछ एक्सपोर्ट इंपोर्ट बिल होगा आपके पास में। तो वो बिल जब हम लोगों ने मतलब कुछ डॉक्यूमेंट्स मांगने की कोशिश की तो उन्होंने इसको देने से डिनाई कर दिया, बोले आपको करना है करिए, आपको अगर विश्वास नहीं है तो आप नहीं करिए। ऐसा कुछ उनका रवैया रहा। और मतलब देखने से ऐसा लगता था कि सब कुछ बढ़िया है, और बोले मैं इस पूरी बिल्डिंग का मालिक हूँ और बहुत सारी चीज़ें झूठ झूठ बताया, मैं इतना बड़ा आदमी हूँ, मेरे पास ये है वो है। लेकिन जब बाद में धीरे धीरे बातें खुली तो पता चला उनके पास कुछ नहीं था।
आपका क्या नाम है, आपके कितने रुपए इन्होंने ठगे?
मेरा नाम धर्मेंद्र है और मेरे डेढ़ लाख रुपए गए और हमारे साथ वालों के भी कई लोगों के पैसे गए हमारे माध्यम से कि भाई थेरेपी है, हम ले रहे हैं तो तुम भी ले लो, तुम भी लो।
आपने आगे भी लोगों को बोला कि आप भी लीजिए,
बोला हाँ कि आप भी ले लो, ये मौका दोबारा नहीं मिलेगा, क्योंकि ऐसी चीज़ थी कि हाँ भाई किसी का फ़ायदा हो जाए तो हर आदमी अपने लोगों का फ़ायदा कराना सोचता है। वही हमने भी किया और फिर बाद में जब ओपनिंग हुई उस मशीन की तो हमने देखा कि ये तो ये लोकल मशीन है, जो हमें दिखा रहे थे वो मशीन नहीं है, ये कोई इजरायली मशीन नहीं है। तभी हम थोड़ा सतर्क हुए। उसके बाद से फिर हम लोगों ने उनसे कन्नी काटना चालू किया और कहा भी कई बार पैसे के लिए, तो बोले यार मशीन सही है, आप बैठो तो लाओ तो अपने लोगों को बैठाओ, तो जब मशीन ओरिजिनल हो तब तो बैठाएं। फिर बाद में ये कांड हो गया कि मुंह में पाउडर चला गया, कहीं कुछ हो गया, तो हमने कहा इससे अच्छा अभी एक ही आदमी के साथ हुआ, फिर कई लोगों के साथ हो सकता है।
तो क्या तगादा कर रहे हैं लोग आपसे जिनको आप लोगों ने ज्वाइन
हाँ बिल्कुल सर, बिल्कुल तगादा तो हो ही रहा है, पैसा तो मांग ही रहे हैं कि पैसा तो मांग ही रहे हैं।
आपसे लोग तगादा कर रहे हैं, आपने कई लोगों को लगाया।
इसीलिए क्योंकि मेरे घर आके लोग जब मुझे टॉर्चर कर रहे हैं तब मैंने एफ I लिखाने को मजबूर हुई, क्योंकि मैं इनके ऑफिस जाके कई बार मैंने हाथ पैर जोड़े, बहुत रिक्वेस्ट करी, मतलब बहुत रोई गाई। मेरे घर में बहन की शादी थी, मैंने उनको रिक्वेस्ट किया, बट बंदे ने मेरे को एक रुपया नहीं दिया। जब मेरे घर लोग आके मुझे परेशान करने लगे तब मैंने मजबूरी में ये कदम उठाया।
तो सुनेंगे, ये एक अनोखा मामला था कानपुर का।
करोड़ों रुपए लेकर जो दंपति है वो फरार है। फिलहाल मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। दंपति कहाँ है इसकी तलाश जो है वो पुलिस कर रही है, लेकिन लोग जो है वो अपने पैसों को पाने के लिए चक्कर लगा रहे हैं। वीडियो जर्नलिस्ट शुभम शुक्ला के साथ सिमर चावला, कानपुर।